शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें चोड़ो मेरा हाथ मैं चोड़ो मेरा हाथ । चोड़ो मेरा अच्त समयर कि सब्सक्राइब मैं काज़ें क्या हुआ बटिंश रही है तो कि रोके रही है तक कि बोन्त कि नहीं क्या हुआ जिना नहीं जाती हुँ अधियों जाती हुआ पिज्ट देखे पूज्ट एथी हुआ और हम चाहते हैं कि स्टील में भी सहाय इंडिस्ट्री इस नंबर वन जाए अंदर इंपोर्टेंट मीटिंग कल लाई है आप समझने की कोशिश क्यों नहीं करते हैं यह सब पेटा यह पेटा मुझे आपसे जरूरी काम है प्लीज एक्स्क्यूस जेंटलमन कम आप अपना जरूरी काम मैं शादी करना चाहता हूं मालूम है बर्खुरदार की शादी करने के लिए एक लड़की की जरूरत होती है जानता हूं डैड लड़की मैने देखी है बहुत अच्छी है लेकिन उसके साथ बहुत जल्म हो है डैड चोटी से उमरें बचारी विद्वा हो गई तुम जानते हैं तुम क्या कह रहों कली अख़वारों की हेडलाइन होगी कि रामा कांसाय का खांदान की बहु एक विद्वा है यॉर मैड येस आयम मैड लेकिन बहुत चाहता हूं से मैं बहुत प्यार करता हूं से अच्छा अच्छा तो यह वही लड़की है जिसकी वज के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं ये शादी नहीं होने दूगा तो फिर आप भी सुन लीजाए अगर मैं शादी करूगा तो सिर्फ उसी लड़की से और इस दुनिया की कोई भी दाकत मुझे नहीं रोक सकती आप भी नहीं हाँ सिना इस से पहले कि जिन्डारी आग बन जाए उस लड़की को शहर बदर कर दो करे निए यह जादी कर दो कर दोसो प्राज हो का दो कर दो दो कर दो नृ जचर WAT div कर दो था जचः strictly दो च्राब जो korおい कि पहर दो आया weak कि चचिखो 주 दो प्राब कि और इस चुतम भे पु़ कि उना खू क्लिका दोज चार्स था छू ? खर्ट लंट पर्ख चपका right था कुरूज है! झाल जो जटन! जो! हूओ! हुआ जो! हुआ जए जा! हुआ कि ईहाओ! किस के कारे बड़, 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 किस के कारे बड़ यहां थैंक यहां थैंक जेंटलमें यूर देंशन प्लीज रमा कान सहाई को कौन नहीं जानता बहुत बड़े इंडस्ट्रिलिस्ट आइस देश के केंग मेका हरे लाख और रुपया चंदा देते हैं इलेक्शन्स में और सूथ समेध वसूल भी करते हैं और आज ये बहुत बड़ा करनामा करके आए हैं एक पिचारी मजलू मौरग और उसकी विद्वा बहुपर इनके गुंडों ने हमला किया और कसूर लेडिस और जंडलमन इनका बेटा इस उसलिकी से शादी करना चाता है राजा आ रहा हो आप एके पास आ रहा हो कोब जगा चुनी है सब के सामने मुझे रुस्वा कर रहे हो ये बात कर भी हो सकती थी घर घर का मतलब समझते हैं आप तो लोगों के बसे हुए घर उजारते हैं राजा ये मत भूलो तुम अपनी बाप की बेज़ती कर रहे हो अगर आप का मतलब समझते न तो अपने बेटे की खुश्या ना उजारते तुम हजड से गुज़र भी हो राजा तुम ये बेजा हरकत कर सकते हो आगे पानी की पुलबळे की उबर क्या होती है तुहार ये बाप रहाकां सहाय जिंदग्या बनाता है और्भजग्यां उजाता है अचली मैं इस बाप बेटे के रिश्ते को ही खतम करता हूँ यह तो कि आज के बाद और किसी ने उस गर के तरफ नजर उठा कर भी देखा तो मुझ से बुरा कोई नहोंगा रहा कान सहाइब कि अज़िए कि मैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि अज़िए चोड़ाया हुए वह नाम वह दोलत वह जएदाद वह पाप सब्सक्राइब कि अज़िए पास आगया हुआ मैं तुझ से काजल की भीख मांग रहा हूं लेकिन बेटा जानते हो काजल तो जानता हूं माजी लेकिन इसमें काजल का कसूर है कि वह विद्वा है अरे अगर दोशी देना है ना माजी तो उस बख्वान को दो यह सब जानते हुए भी माजी पर बिटा वह मुझे काजल दे दे माँ मैं समाने बर की सारी खुश्या समेट कर उसकी सिंदगी आबात करना जाता हूं मैंने मैंने प्यार किया है माँ प्यार किया है मैंने मैं काजल के बगर रहनी सकता मां मैं उसके बगर नहीं रह सकता मुझे काजल दे दे मां तुझसे काजल की भीत मांगने आया हूं काजल पुझे दे दे मां पर भीत मांगने या हूं अपने हिस्से के दुख सह चुकी हूं अब और कितने दिनों तक जिन्दा रहूंगे कौन मापनी बहु से कहेगी कि उसके बेटे की यादों को भुला दे मैं कह रही हूं तो जब पहार जैसी जिन्दगी कातनी है तुने देख लिया ना इस छोची सी जिन्दगी में देख लिया ना या तब की दुपहर में भेडिये घूमते हैं हर मर्द मौके की तलाश में है धात लगाए बैठा है कि कहीं कोई औरत अकेली मिल जाए उसे राजा यहां फरिष्टे की तरह आया है बेटी उसने इस ख़र में बेटी के तरह कदब रखा है और वो तुससे प्यार करता है यह जमाना बहुत बुरा है बेटी यह तुझे जीने नहीं देगा इससे तो सीता मा को नहीं बक्षा और तू तो बेटी काजल मा कट जाए कि इस जिन्दगी उनकी आदम के सारे मैं आपके के हाँ जोड़ती माजी मुझे उनकी यादों से तो अलग ना करो तो मैं मर जाओंगी माजी मैं मर जाओंगी बस कर जब भी मैं तुझे इस सफेद लिबास में देखती हूँ तो मुझे अपने को क्यों जाजाने का एसास होता है अगर मैं किल किल मर के जी रही हूँ तो तेरी खापिर है लेकि मैं हमेशा तो तेरे साथ नहीं रहूंगी और आज यह लड़का आया है अपना सब कुछ छोड़कर सारी दुनिया से बगावत करके तेरी दुनिया आबा अगर तो यह शादी नहीं करेंगी तो अपनी मा का मरा मूँ देखेंगा